नमस्कार आप देख रहे हैं पोलिस्वारा दाब न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचर करती दोनों आरुपी पुलिस को सूशना मिलने से पहले ही बालक की हत्या कर चुके थे पुलिस को जैसे ही परिवार जनों ने सूशना दी तो तद परता दिखाते हुए पुलिस के आलाधी कारियों के नेतर तुम्हें ददकाल 15 टी में गठित की गई और घटना के तीन गंटे के अंदर दोनों आरुपी ओक धर दबोचा इन दोनों आरुपी ओकी निशान देही पर पुलिस ने बालक की डेड बॉडी बरामत किये दोनों आरुपी ओके विरुद कठोरतम कारवाही की जा रही है जो कि मेरे बानिश लगते हैं वो अपने घर मेरे घर पर आते रहते थे और बच्चा उनके साथ कहीं भी जा गुंपीरता दा अब वो बच्चे को साथ में लेके गए और उसको किटनेप कर लिया उन एक मेत्र के साथ में और बाकियों उनोंने किया पूछ पैसे की मांग एती विब्लकुल मेरे को फोन लगाया मैंने जब उसको दो गहते दो एक गंटे दर दर नहीं मिला तो फिर मुझे पैसे लोगा बच्चे को में दे दूँआ नहीं तो जान से मार दो पेसे नहीं जाने पेंगा और पाकी फिर जब मैंने आजवा जो के सिट्टिस की खबोले और महां से जब में पता लगा तो मैंने देखा कि मेरे ही जो रिस्तेदार हैं वो बच्छे को लेकी गए और फिर उसके बाद में थाना पुलिस थाना में बाकी वो न्यू रहने वाले चोकी रहते थे उनको जो भी है पुछ जो भी आप रहने से जो भी आप रहते हैं और बादी अग्ला फोन भी नहीं लगाया और मेरे बच्चे को इसका क्या कारण बताए जा रहा है कि अपने पैसे कि उन्हों होंने माणी कर अपने बौला उसके बाुजीद मच्चे को मार दी इक ने तूरे यह आना जाना लगा रहता था था इसका क्या करना चाहिंगे आप रशाय साथ है ने पुरा सुयोग करा और काफी देर तक में आप जने पर साथ में धा सर रखेज़ाइज साब के साब की ने एस साब के यह साब के एस अधिया आई साब सबीन मेरी मदद करी और बाकी जवानत में ट्रेशरेस करके हम ने उसको मिला तो उस समय वो कहीं बच्चे को आत्मगाहट करके कहीं निकल चुका था जिसमें एक बात और चनल लेंदेन उनसे कुछ नहीं था कुछ भी लेंने नहीं था अपनी एक पैसे को लेकर उनों अगोशी तरी हो खाली फिरोती की मांग करी थी आप से लान स्कॉन पे में चार को उड़ता है चार करो अगोशी एक बड़ी दुकत रहतना करन जिसमें एक छोटा बच्चा खर्ष चे वर्ष का है जिसकी जिसका परण किया गया है इसकी सूचना इसके परवार जोंने लगब नौ बजे के आसवास बुले स्थाने में की थी और पॉलिस खाने को जैसे ही सुचना मिली तुरंत ही टीम एक टित्मी और इस मामरे की अब लोगे परतार चुरूप की घड़ना की परतार की तवरान एक CCTV फोटेज सामने आया इस CCTV फोटेज में जो की एक रेलवे के क्रॉसिंग का फाटक का एक CCTV फोटेज है इस फोटेज गड़े की साथ ही उसके साथ जा रहा है इस बात से पूलिस को जहन का हुई कि ये को हिनको को जैखना रिष्तेजार छान वाला हम那么 चाही है टुरंत ही परिवार ज़ना को सुंप किया भिया उसके बारे में जानकाली निकाली तो ये इनका तरीमी रिष्तेदार रृतेश थ एक प्लानिंग की थी और इस प्लानिंग में इनका ये था कि हम विष्वास करता है हमें इसको विश्वास के नाथ अपने शाथ लेके जाएंगे और इसके प्रिदा से रिखम मागी हैं चुकि ये बच्चा में जानता है तो इसको जीवी छोड़ना हमारे लिए ठीक नहीं रहेगा इसके तहट इनकी प्लानी यही थी कि ले जाने के बाद तुरंत ही बच्चे के साथ घटना कारेद करें इसी प्लानी के तहट जब रितेश ने बच्चे को किड्नैप किया और किड्नैप करने के बाद अपना जूसे रिष्टदार विकी उसको गाड़ी में सौपा इसके बाद विकी इसको आगे उंकारेश्वर की ओर लेगी गया और चुरल के पाद इसमें बच्चे के घट्या का उसको वहाँ फेंग दिया पुलिस को जैसे ही दीतेश का पता चला दीतेश से विकी के बारे में जानकारी मिली हमें से बितनी बाद जानकारी थी कि विकी इसमें शामिल है इलेक्ट्रोनिक सर्विलेंस किया गया और साथ में पता चला कि विकी कहीं न कहीं अंकारेश्वर में है शीगरी प्रवारी शरी बिसेन और उनके नेतरतों में पूरी टीम है यहां महू से लगाता तीन टीम है उसी शर्टिप्रियों रवना की गई सगन सर्च के दौरार मुन्हों ने इक होटल में इस तुलके को विखी को पकड़ा विखी से जब गहन कुछ था हुई तो विखी ने अपन अतनती दुकत घटना की घटना के दोनों ही आरूपियों को गरतार कर लिया गया है दोनों ही आरूपी इसमें करीबी रिस्तिदार है और बच्चे के विश्वास का बच्चे के इसने का प्यार का इंकलब फाइदारें दोनों रिस्तिदारों में उनक्राया है पुलिस अप